फर्रुखाबाद के तीन सौ वर्ष के इतिहास में ये तीसरी त्रासदी है, जो गरीब जनता के विनाश का कारण बनी। मैं पहले भी अपनी पोस्टों में कह चुका हूँ, फर्रुखाबाद एक उच्च श्रेणी का कृषि प्रधान जिला है। इसका विकास मास्टर प्लान द्वारा नहीं बल्कि कृषि आधारित विकास द्वारा ही हो सकता है। गांव में शुद्ध जल, लिंक रोड व कृषि बाजार प्रोत्साहित कर शहरी अर्थतंत्र को और मजबूत किया जा सकता है। फर्रुखाबाद का दुर्भाग्य है जहां चुने गए हमारे प्रतिनिधि असल में जनता के प्रतिनिधि नहीं बल्कि अपनी पार्टी के प्रतिनिधि की तरह कार्य कर रहे हैं। ऐसा लगता है उन्हें अपने ही जिले का कोई ज्ञान नहीं है। ये हमारे लोकतंत्र का सबसे बड़ा अवगुण है, जहां प्रतिनिधियों का चुनाव जातिवाद के आधार पर होता है। पिछले 300 वर्षों में शायद ही कभी ऐसा उजाड़खंड किया गया हो, वो भी विकास नहीं सुंदरता के नाम पर। मीडिया से जो कुछ सुनने को मिल रहा है वो प्रजातंत्र की घोर अवहेलना प्रतीत होती है। मन माने ढंग से इस तरह जनता को प्रताड़ित करना, धौसाना क्या शो करता है? जनता ने सही प्रश्न उठाए हैं, क्या ये मास्टर प्लान है या अतिक्रमण हटाओ अभियान? अगर ऐसा है भी तो जब धन्नासित हो जनप्रतिनिधियों का नंबर आया तो आंदोलन सामने आने लगे। जनप्रतिनिधियों की भी छानबीन होनी चाहिए, क्या ये भी जद में आते हैं या नहीं? लोहाई रोड, नेहरू रोड क्यों छोड़ा गया? मठिया देवी की आसपास छूट क्यों दी गई? अगर उनकी गरीबी का इतना ख्याल था तो उनका क्या जिनके धंधे जड़ से समाप्त हो गए? ऐसे लोगों की संख्या भी सैकड़ों में है। एक अनुमान के अनुसार अभी तक कुल एक हजार करोड़ से अधिक का नुकसान हो चुका है। भूमाफियाओं पर छापेमारी की प्रशंसा होनी चाहिए, लेकिन उन लोगों का क्या जिन्होंने फर्रुखाबाद के ऐतिहासिक किलों व धरोहरों पर कब्जा किया और हमारी विरासत को जड़ से मिटाने का कार्य किया।